तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में विशेष सुरक्षा समूह के नए प्रमुख के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा आलोक शर्मा को। तो अभी केंद्र सरकार ने आलोक शर्मा को विशेष सुरक्षा समूह यानी कि स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के निदेशक यानी कि डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया है। देखो, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की बात करें तो ये एक सरकारी एजेंसी है जो भारत के प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है। तो प्रधानमंत्री जी को स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के द्वारा सुरक्षा दी जाती है, चाहे फिर वो भारत में हो या विदेश में हो। और वैसे मैं आपको बता दूं कि पूर्व प्रधानमंत्रियों को भी पहले स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप्स की सुरक्षा मिलती थी, लेकिन अब उन्हें जेड प्लस सिक्योरिटी दी जाती है। इस स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? 8 अप्रैल 1985 में, मुख्यालय नई दिल्ली में है और अब इसके नए हेड बन गए हैं अशोक शर्मा। और याद रखना एक पॉइंट कि भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री जो हैं नरेंद्र मोदी, ये स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के द्वारा सुरक्षा प्राप्त करने वाले एकमात्र व्यक्ति हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि वैसे तो 1991 से 2019 तक सोनिया गांधी और उनके जो बच्चे हैं राहुल गांधी और गांधी, इनको भी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के द्वारा सुरक्षा दी जाती थी। पर 8 नवंबर 2019 को भारत सरकार ने उनकी ये जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की सुरक्षा है इसको रद्द कर रद्द कर दिया था और उसकी जगह जेड प्लस सुरक्षा उनको दे दी गई। ये कारण है इसलिए मैंने आपको ये लाइन कही कि अभी वर्तमान में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं केवल वो एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिनको स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप्स ये सुरक्षा देता है। तो इस प्रश्न में आलोक शर्मा का नाम आपको याद रखना है। बाकी अरिंदम बागची नाम याद है आपको? जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ये बने। राजेश नाम्बियार की बात करें तो नैस्कॉम के ये अध्यक्ष बने। और रघु श्रीनिवासन की बात करें तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन इसके नए चीफ ये बने थे 28वें नंबर के। तो ये नाम न्यूज़ में थे, इनको भी ध्यान में रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में पादप स्वास्थ्य प्रबंधन 2023 पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ पे हुआ? तो आंसर होगा भारत में। तो प्लांट हेल्थ मैनेजमेंट पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 का आयोजन ये भारत में हुआ। और भारत में भी कहाँ पे? हैदराबाद में हुआ ये 15 से लेकर 18 नवंबर 2023 तक। और इसका आयोजन किया किसने? तो plant protection association of India ने इसका आयोजन किया। ये क्या है? ये राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पौधों की सुरक्षा को आगे बढ़ाने वाली एक संस्था है। और इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या रहा? पादप स्वास्थ्य प्रबंधन के क्षेत्र में नवाचार और स्थिरता को बढ़ावा देना।
फिर बताइए, अभी राष्ट्रीय मिर्गी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा सत्रह नवंबर को। तो हर साल सत्रह नवंबर को नेशनल एपिलेप्सी डे के रूप में मनाया जाता है। मिर्गी एक न्यूरोलॉजिकल यानी कि मस्तिष्क संबंधित समस्या है, तो इस दिन को मिर्गी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। अच्छा, एपिलेप्सी फाउंडेशन ऑफ इंडिया जिसकी स्थापना होती है सन 2009 में, मुंबई में मुख्यालय है और स्थापना की थी डॉक्टर निर्मल सूर्य ने। वैसे आपको बता दूं 17 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस भी मनाया जाता है, इंटरनेशनल स्टूडेंट डे। और नेशनल स्टूडेंट डे हम भारत में कब मनाते हैं? 15 अक्टूबर को। किनकी जयंती होती है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी की जयंती होती है, वो भी ध्यान रखना पॉइंट। फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर है? तो आंसर होगा तीसरे स्थान पे। तो अभी हाल ही में जारी वर्ल्ड यूनिकॉर्न रैंकिंग में भारत 72 यूनिकॉर्न कंपनियों के साथ तीसरे स्थान पर है, जबकि अमेरिका 668 यूनिकॉर्न कंपनियों के साथ टॉपर बना हुआ है। चाइना 172 यूनिकॉर्न कंपनियों के साथ दूसरे स्थान पर है और भारत तीसरे स्थान पर है। और अगर बात करें कि भारत के यूनिकॉर्न ये ग्लोबल यूनिकॉर्न वैल्यूएशन में कितने प्रतिशत का योगदान देते हैं, तो आंसर होगा पाँच प्रतिशत। और 2023 में भारत की कितनी स्टार्टअप या कितनी कंपनियां यूनिकॉर्न कंपनियां बनी हैं, तो आंसर होगा मात्र दो। 2023 का पहला कंपनी जो यूनिकॉर्न बना था वो जेप्टो था और अभी दूसरा हमने पढ़ा था इनक्रेड फाइनेंशियल था। यूनिकॉर्न मैं आपको बता चुका हूं किस कंपनी को, किस स्टार्टअप को हम यूनिकॉर्न कंपनी कहते हैं, जिसका मार्केट वैल्यू वैल्यू एक बिलियन डॉलर या उससे ज्यादा होता है। चलो फिर बताओ, अभी जयपुर वैक्स म्यूजियम में किस भारतीय क्रिकेटर की स्टेचू लगेगी? तो आंसर होगा विराट कोहली। अभी आपको पता है भारत और न्यूजीलैंड का जो सेमीफाइनल हुआ था उसको जीता तो भारत नहीं था, और उसमें हमने पढ़ा था विराट कोहली ने उसमें यानी कि वनडे क्रिकेट में 50 शतक पूरे किए थे। तो अब विराट कोहली की मोम की प्रतिमा जयपुर के वैक्स म्यूजियम में लगाई जाएगी। और ये वैक्स म्यूजियम कहाँ पर है? जयपुर के नाहरगढ़ किले के भीतर है। और अगर मान लो और डीप में जाकर के एग्जामिनर आपसे पूछ ले कि इनकी जो वैक्स की प्रतिमा है इसको कौन तैयार कर रहा है, तो मूर्तिकार गणेश और लक्ष्मी नारायणन वो इनकी वैक्स मूर्ति को, वैक्स स्टेचू को तैयार कर रहे हैं। वैसे आपको बता दूं इनसे पहले भी कैप्टन कूल यानी कि महेंद्र सिंह धोनी का मोम का पुतला पहले से ही इस म्यूजियम में है। फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य ने मुफ्त आटा होम डिलीवरी योजना शुरू की है? तो आंसर होगा पंजाब। तो अभी पंजाब सरकार के द्वारा राज्य के वंचितों के लिए गेहूं और आटे की मुफ्त होम डिलीवरी सेवा को शुरू करने का निर्णय लिया गया है। इस योजना की शुरुआत 27 नवंबर को श्री गुरु नानक देव जी के प्रकाश पर्व के अवसर पर की जा रही है।
और पंजाब आटा दाल योजना के तहत होम डिलीवरी ये अगले साल जनवरी से शुरू होगी। इस पहल के तहत राज्य में 1.42 करोड़ प्रधानमंत्री कल्याण अन्न योजना प्राप्तकर्ताओं को आटा प्रदान किया जाएगा। एक तो ये बात याद रखना, और एक और मैं आपको इसी से संबंधित एक प्रश्न बता रहा हूं कि अभी केंद्र सरकार ने आम आदमी को महंगाई से एक बड़ी राहत देते हुए भारत आटा लॉन्च किया है। मतलब मतलब भारत आटा ब्रांड नेम से देश भर में साढ़े सत्ताईस रुपये प्रति किलो के रेट से गेहूं का आटा दिया जाएगा। और इसे खरीदने के लिए आपको दुकान पे राशन कार्ड आपका दिखाना होगा, फिर आप खरीद पाओगे। वैसे अगर मार्केट में आप ऐसे आटा खरीदने जाते हो तो थर्टी सिक्स रुपये से लेके सत्तर रुपये प्रति किलो तक आटा आपको मिलता है। अलग अलग क्वालिटी के हिसाब से महंगा भी होता है, सस्ता भी होता है, लेकिन इतनी रेट तक आता है। लेकिन सरकार ने जो अभी ये भारत आटा ब्रांड नेम से जो गेहूं का आटा भी लॉन्च किया है वो साढ़े सत्ताईस रुपये प्रति किलो के हिसाब से देंगे। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि छठ पूजा उत्सव में किस देवता की पूजा की जाती है, तो आंसर होगा सूर्य देवता। अच्छा, अगर आपसे पूछे कि वैसे ये छठ पूजा उत्सव ये कहाँ पे मनाया जाता है, तो मुख्य रूप से ये बिहार राज्य में मनाया जाता है और इस उत्सव में सूर्य भगवान की पूजा की जाती है। अभी 17 नवंबर को ये उत्सव मनाया गया। तो छठ पर्व ये कार्तिक शुक्ल पक्ष के षष्ठी को मनाया जाने वाला एक पर्व है। इस छठ पूजा उत्सव में सूर्य देवता की आराधना तो की ही जाती है, साथ में ये छठ के दिन मनाया जाता है, इसीलिए इसे छठी मैया को भी समर्पित किया जाता है। और ये छठ पर्व चार दिनों तक चलता है। फिर बताइए, अभी हाल ही में दूसरे voice of global south summit की मेजबानी किस देश ने की है? तो आंसर होगा भारत ने। तो अभी भारत ने वर्चुअली यानी कि आभासी रूप से दूसरे voice of global south summit की मेजबानी की है और ये दूसरे नंबर का है तो पहले नंबर का आपको याद होगा इसी साल के स्टार्टिंग में पहले voice of global south summit की मेजबानी भी भारत ने ही की थी, वो भी वर्चुअली ही की थी। और वर्चुअली मतलब मतलब फिजिकली रूप से हम कहीं पे इकट्ठे होकर के हमने मीटिंग नहीं की थी, हमने ऑनलाइन की थी, डिजिटली, जिसे हम कहते हैं वर्चुअली। तो अभी इस दूसरे voice of global south summit के उद्घाटन सत्र को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संबोधित किया और इसकी थीम है सबके विकास के लिए सबका साथ, टुगेदर फॉर एवरीवन्स डेवलपमेंट। और इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या है? विकासशील देशों को प्रभावित करने वाली चिंताओं, हितों और प्राथमिकताओं पर विचार विमर्श करना। तो ये ध्यान में रखना आप। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक ने किसे अपना एमडी सीईओ नियुक्त किया है? तो आंसर होगा अशोक वासवानी को। तो अभी कोटक महिंद्रा बैंक ने अशोक वासवानी को अपना एमडी सीईओ नियुक्त कर लिया है। वे उदय कोटक का स्थान लेंगे। कोटक महिंद्रा बैंक ये देश का तीसरा सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर बैंक है, जिसकी स्थापना होती है 1985 में। मुंबई में मुख्यालय है और इसका टैगलाइन होता है लेट्स मेक मनी सिंपल। आपको याद हो तो अभी कोटक महिंद्रा बैंक ने कोटक फिन नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया था। बाकी बात करें तो विजय कुरियन अभी साउथ इंडियन बैंक के चेयरमैन बने थे।
संजीव मंत्री आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के एमडी सीईओ बने तो संदीप बख्शी आईसीआईसीआई बैंक के एमडी सीईओ बने थे। तो ये नाम भी न्यूज में थे, ध्यान में रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में बुकर पुरस्कार विजेता लेखक ए एस ब्याट का निधन हो गया, उनका संबंध किस देश से है? तो आंसर होगा इंग्लैंड। तो ब्रिटिश उपन्यासकार हैं ए एस ब्याट, जिनका अभी 87 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। आपको बता दूं, उन्हें 1990 में बुकर पुरस्कार मिला था उनके उपन्यास पोजेशन के लिए। और उनकी एक बुक है द चिल्ड्रंस बुक, वो भी काफ़ी फेमस है, या इस बुक के लिए ये काफ़ी फेमस है, ए एस ब्याट, जिनका अभी निधन हो गया। अच्छा, अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि अभी 2023 का इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार किसे मिला था। मैं आपको हिंट दे दूं, वो बुल्गारिया देश के लेखक हैं। अब आप उनका नाम बताइए और उनके नॉवल का नाम बताइए जिसके लिए उनको ये पुरस्कार मिला। वैसे अभी आपको बता दूं, अभी एक कला इतिहासकार हैं बी एन गोस्वामी, उनका भी निधन हो गया। वैसे उन्होंने कई किताबें लिखी हैं और अभी लेटेस्ट उनकी किताब हमारे लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो किताब अभी अक्टूबर में ही लॉन्च की गई थी। उस बुक का नाम है the Indian cat stories paintings poetry and proverbs. और इन्हें आपको बता दूं 1998 में पद्मश्री और 2008 में पद्म भूषण सम्मान मिला था। प्रश्न में आपसे पूछ रहे अभी हाल ही में वनडे विश्व कप 2023 का player of the tournament award किसे मिला? तो आंसर होगा इसका विराट कोहली को। आपको पता ही है आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 इस बार ये इसका कौन सा संस्करण रहा? तेरहवां संस्करण जिसको होस्ट किया भारत ने। और अभी इसका फाइनल कहां पे खेला गया, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में जो है वहां पे खेला गया। और इसको किसने जीत लिया? ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान ने पैट कमिंस। ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार ये विश्व कप का खिताब जीता है और इसमें उप विजेता रहा है भारत। अच्छा, यहाँ पे एक नाम और याद रखना, अगर आपसे पूछे कि ऑस्ट्रेलिया के डेप्यूटी पीएम कौन है, उप प्रधानमंत्री, जो कि अभी मैच देखने के लिए वे भारत आए हुए थे और इन्होंने अपने हाथों से नरेंद्र मोदी के साथ मिलकर के ट्रॉफी प्रदान की है। तो आंसर होगा रिचर्ड मार्ल्स। तो यहाँ पे विराट कोहली इनको प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड मिला है और सबसे ज्यादा रन भी विराट कोहली ने ही बनाए हैं, 765 रन 11 मैचों में। बाकी आप जानते ही हो विराट कोहली 50 वनडे शतक लगाने वाले पहले व्यक्ति भी बन गए हैं। और इसी उपलक्ष्य में इनकी मोम की स्टैचू बनाई जा रही है, जो कहाँ पे स्थापित की जाएगी? जयपुर के वैक्स म्यूजियम में। और सबसे ज्यादा विकेट किसने लिए इसमें? मोहम्मद शमी ने 24 विकेट लिए हैं 7 मैचों में। अच्छा, पहली बार जो विश्व कप खेला गया था, पूछा जा सकता है कब खेला गया था? 1975 में। कहाँ पे? इंग्लैंड में, और उसको जीता था वेस्ट इंडीज ने। और लास्ट टाइम जो खेला गया था 2019 वाला, उसको जीता था इंग्लैंड ने। भारत ने अभी तक दो बार इसे जीता है, 1983 में और 2011 में। और सबसे सफल टीम ऑस्ट्रेलिया है, छह बार इसने ये खिताब जीता है। और इस बार का मैस्कॉट क्या है? शुभंकर, क्रिप्टोवर्स है। और इसके अंदर दो हैं, एक तो महिला शुभ का नाम ब्लेज है और एक पुरुष शुभंकर है जिसका नाम टोंक है। और इस बार के विश्व कप का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था शाहरुख खान को, जबकि ग्लोबल एम्बेसडर बनाया गया था सचिन तेंदुलकर को। और एंथम सॉन्ग क्या रहा? दिल जश्न बोले, जिसको गाया है प्रीतम ने। उसके अलावा आपको याद रखना है, अभी आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी थी? तो आंसर होगा डायना एडुलजी बनी थी। और अभी हमने पढ़ा था टाइम आउट होने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने, तो आंसर होगा एंजेलो मैथ्यूज बने थे, ये श्रीलंका के हैं। और फिर बताइए, वुड मैकेंजी रिपोर्ट के अनुसार भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सौर मॉड्यूल निर्माता बन जाएगा, तो आंसर होगा 2025 तक। तो अभी हाल ही में जारी वुड मैकेंजी की रिपोर्ट के अनुसार भारत 2025 तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सोलर मॉड्यूल निर्माता देश बन जाएगा। सोलर मॉड्यूल मतलब समझे, यहाँ पे बात हो रही है सोलर पैनल्स की कि 2025 तक सोलर पैनल्स बनाने के मामले में भारत दूसरा सबसे बड़ा देश बन जाएगा। अभी वर्तमान में चाइना ये दुनिया का सबसे बड़ा सोलर मॉड्यूल्स निर्माता देश है। आपको बता दूं, इस मामले में चाइना की वैश्विक हिस्सेदारी 80% है। मतलब दुनिया में जितने सोलर मॉड्यूल सोलर पैनल्स बनते हैं उसमें से 80% का मैन्युफैक्चरिंग ये चाइना करता है। और अभी वियतनाम ये 5% हिस्सेदारी के साथ दूसरे स्थान पर है और अभी भारत 3% हिस्सेदारी के साथ तीसरे स्थान पर है, जो कि 2025 तक दूसरे स्थान पर आ जाएगा इस रिपोर्ट के अनुसार। तो भारत की सौर मॉड्यूल विनिर्माण क्षमता 2025 तक लगभग 37 गीगावाट के मौजूदा स्तर से बढ़कर के 60 गीगावाट से अधिक हो जाएगी। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस नदी पर सौर ऊर्जा से संचालित जहाज रामायण को संचालित किया जाएगा? तो आंसर होगा सरयू। तो अयोध्या में सरयू नदी पर रामायण नामक सौर ऊर्जा से चलने वाला सोलर एनर्जी ऑपरेटेड जहाज चलाए जाएंगे। और अगले साल जनवरी में जब राम मंदिर का उद्घाटन किया जाएगा तो ठीक उससे पहले दो सौर ऊर्जा संचालित मिनी क्रूज जहाज ये चलाए जाएंगे और इनका संचालन करेगा कौन? अलकनंदा क्रूज। और इन जहाज़ों पर पर्यटन जो भी आएगा, पर्यटक जो भी यात्री आएंगे, उनको भगवान राम के जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में भी बताया जाएगा। अयोध्या से संबंधित कुछ पॉइंट्स मैं आपको याद दिलाऊं तो अयोध्या एयरपोर्ट मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा इसका नाम रख दिया गया। अयोध्या में डिज्नीलैंड के आधार पर रामालैंड विकसित किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश का पहला सोलर सिटी ये बनेगा अयोध्या, देश का तो पहला सांची मध्य प्रदेश हो गया। और अयोध्या में ही जटायु क्रूज सेवा अभी शुरू हुई थी।
और रामायण क्रूज ये भी हमने पढ़ा अभी, दोनों याद रखना। वैसे आपको याद है भारत का पहला इंटरनेशनल क्रूज ये है एम वी एक्सप्रेस, जो कि श्रीलंका और भारत के बीच में शुरू हुआ था। और दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा यह है गंगा विलास, जो कि वाराणसी और असम के डिब्रूगढ़ के बीच में शुरू हुई थी। वैसे आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर कहाँ पे बन रहा है? बिहार में बन रहा है, जो कि 2025 तक बन जाएगा। तो ये पॉइंट्स आपके न्यूज में थे, ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में वैश्विक मत्स्यिकी सम्मेलन 2023 ये कहाँ पे आयोजित किया गया? तो आंसर होगा अहमदाबाद में। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस 2023 की। आयोजन कब से कब तक? 21 और 22 नवंबर 2023 को। कहाँ पे? अहमदाबाद, गुजरात में। और इस बार इसकी थीम है मत्स्य पालन और जल कृषि संपदा। वैसे आप जानते हो विश्व मत्स्य पालन दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 21 नवंबर को ही। और वैश्विक मछली उत्पादन में 8% हिस्सेदारी के साथ भारत ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश बन गया है। ये पॉइंट भी ध्यान रखना। वैसे हमारे केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्री कौन है? पुरुषोत्तम रूपाला है। फिर बताइए, अभी हाल ही में वर्ल्ड प्रीमेच्योर डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 17 नवंबर को। तो विश्व भर में समय से पहले जन्म लेने वाले बच्चों और उनके परिवारों की चिंताओं के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 17 नवंबर को ये वर्ल्ड प्रीमेच्योर डे के रूप में मनाया जाता है। पहली बार इसे 2011 में मनाया गया था। और इस बार थीम क्या है? छोटे कार्य बड़ा प्रभाव, हर जगह हर बच्चे के लिए तत्काल त्वचा से त्वचा की देखभाल। फिर बताइए, अभी हाल ही में building partnership India and international cooperation for maritime security नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा हिमाद्री दास ने। और हमारे जो उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़ जी, इन्होंने अभी 15 नवंबर को नई दिल्ली में इंडिया पैसिफिक रीजनल डायलॉग में इस बुक को लॉन्च किया, जिसका नाम है बिल्डिंग पार्टनरशिप, जिसको लिखा है कैप्टन हिमाद्री दास ने। ये भारतीय नौसेना की एक अधिकारी है। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस कंपनी ने दुनिया का पहला ship to ship LNG transfer ये पूरा कर लिया? तो आंसर होगा गेल ने। तो गेल जो कि भारत की एक महारत्न कंपनी है, और अभी इसने शिपिंग लागत बचाने और कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में कटौती करने के लिए दुनिया का पहला ship to ship LNG transfer पूरा कर लिया है। एलएनजी मतलब होता है लिक्विफाइड नेचुरल गैस। अब इसका मतलब क्या हो गया? देखो, आपने कई बार सुना होगा या मूवीज में देखा होगा या सिंपल सा यूट्यूब में सर्च मारोगे ना तब भी आप देख पाओगे कि हवा में जो एरोप्लेन उड़ते हैं उनमें अगर फ्यूल की कमी आ जाती है तो उनको फ्यूल भरने के लिए नीचे उतरने की ज़रूरत नहीं है, वो हवा से हवा में भी फ्यूल भर सकते हैं। कोई दूसरा एरोप्लेन आएगा वो उसमें फ्यूल भर के चला जाएगा। तो ये तो हमने वहां पे देख लिया, लेकिन अब उसी तरह से समुद्र के बीच में अगर एक शिप है तो वहां पे भी दूसरे शिप से उसमें फ्यूल भरा जा सकता है। और अभी ऐसा ही किया गया, एलएनजी फ्यूल को ट्रांसफर किया गया रास्ते में ही, मतलब समुद्र में ही, एक शिप से दूसरे शिप में, और ऐसा दुनिया में पहली बार किया गया है। किसने किया? गेल ने किया है। तो यही प्रश्न पूछा हुआ है, किस कंपनी ने दुनिया का पहला ship to ship LNG transfer पूरा किया है? तो आंसर होगा गेल ने। ये याद रखना आप। गेल जिसकी स्थापना होती है 1984 में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और एमडीसीओ कौन है? संदीप कुमार गुप्ता। तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, नवंबर 2023 में किस जीवन बीमा कंपनी ने उत्कृष्टता के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा एचडीएफसी लाइफ। तो भारत की लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों में से एक है ये एचडीएफसी लाइफ, जिसने वर्ष 2023 के लिए कॉरपोरेट गवर्नेंस में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है। एचडीएफसी लाइफ की बात करें, स्थापना होती है सन 2000 में, मुंबई में हेडक्वार्टर है। तो एमडीसीयू कौन है अभी? विभा पडालकर है। तो इनका नाम भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे केनेथ बोल्डिंग पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा बीना अग्रवाल और डेविड बार्किन को। तो याद रखना, बीना अग्रवाल और डेविड बार्किन को अभी केनेथ बोल्डिंग पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। तो मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर बीना अग्रवाल को कोलंबिया में डेविड बार्किन के साथ अर्थशास्त्र में केनेथ बोल्डिंग पुरस्कार मिला है। और किसने दिया ये पुरस्कार या किसके द्वारा दिया जाता है? International society for ecological economics. अच्छा, आप मुझे बताएंगे अभी 2023 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे मिला था? प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अर्जेंटीना के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो आंसर होगा जेवियर माइली। तो याद रखना जेवियर माइली का नाम, जो कि अर्जेंटीना के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। देखो अर्जेंटीना की कैपिटल होती है बुएनोस आयर्स और करेंसी है अर्जेंटीना पीसो। और अर्जेंटीना ये साउथ अमेरिकी देश है, जैसा कि आप मैप में देख सकते हैं। और देखो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट का जो सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट अकांगुआ, ये अर्जेंटीना में ही है। बाकी आप जानते हो, देखो रॉबर्ट फिको ये स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री बने, डैनियल नोबोआ इक्वेडोर के सबसे युवा प्रेसिडेंट बने, तो श्रेथा थाविसिन ये थाईलैंड के प्रधानमंत्री बने अभी। तो इनके नाम भी ध्यान में रखना, न्यूज में थे। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसने 2023 का जेसीबी पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा पेरुमल मुरुगन ने। तमिल लेखक हैं ये पेरुमल मुरुगन, और उन्होंने अपने उपन्यास फायर बर्ड के लिए 2023 का जेसीबी पुरस्कार जीता है। साहित्य के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। और ये जो बुक है ना फायर बर्ड, इसका तमिल से अंग्रेजी में अनुवाद किया है जननी कन्नन ने। मतलब ये मूल रूप से ये पुस्तक तो तमिल भाषा में थी, उसमें इसका नाम था आलंदा पेची, और अंग्रेजी में जब इसका ट्रांसलेशन कर दिया तो इसका नाम हो गया फायर बर्ड। जेसीबी पुरस्कार की बात करें तो 2018 में स्थापित एक भारतीय साहित्यिक पुरस्कार है ये। इसे भारत का सबसे मूल्यवान साहित्य पुरस्कार कहा जाता है। और इससे पहले यानी कि 2022 में जो जेसीबी पुरस्कार मिला था वो खालिद जावेद को मिला था उनके उपन्यास द पैराडाइज ऑफ फूड के लिए। आप लोग मुझे बताओ, अभी नोबेल पुरस्कार के बारे में आपने पढ़ा 2023 में, उसमें लिटरेचर यानी कि साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? कमेंट बॉक्स में उत्तर दो, अभी मैं आपको आंसर भी दूंगा। पहले हम ऑप्शन को डिस्कस करते हैं। तो, तो माइकल डगलस ये हॉलीवुड एक्टर हैं। Satyajit Ray life time achievement award 2023 के लिए इनको चुना गया था। विहान तलिया ये बंगलुरु के हैं। Wild life photographer of the year award इनको मिला, इसे फोटोग्राफर के ऑस्कर के रूप में भी जाना जाता है। और लुइस कैफरेली एबेल पुरस्कार 2023 जीता इन्होंने, जिसे गणित का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। फिर बताइए अभी हाल ही में मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा सैनिश पलाशियो। और ये किस देश की हैं? ये निकारागुआ देश की 23 वर्षीय टीवी होस्ट और मॉडल हैं सैनिश पलाशियो, जिन्होंने बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीत लिया है। और इन्हें ये खिताब किसने पहनाया? जो पिछले साल मिस यूनिवर्स रही थी, यानी कि मिस यूनिवर्स 2022 का खिताब किसने जीता, मेरा ये प्रश्न है। तो आप सभी जानते हो आर बोनी गैब्रियल उनका नाम है, वो अमेरिकी थी और अभी 2023 का खिताब जीता है सैनिश पलाशियो ने। ये नाम याद रखना। किस देश की है? निकारागुआ की है। और इस बार इसका कौन सा संस्करण था मिस यूनिवर्स का? तो बहत्तरवां संस्करण था। इसमें उपविजेता कौन रही? उपविजेता भी ध्यान रख लो, एंटोनिया पोसरलिड, ये थाईलैंड की है। और इसका आयोजन कहां पे हुआ ये भी याद रखना, एल सल्वाडोर में इसका आयोजन हुआ। एक पॉइंट जरूर याद रखना, मिस वर्ल्ड 2023 का आयोजन कहां पे होगा अभी नवंबर दिसंबर 2023 में? तो आंसर होगा भारत में। अगला प्रश्न है, अभी वर्ल्ड टॉयलेट डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 19 नवंबर को। तो हर साल 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसे पहली बार 2001 में मनाया गया था। मनाने का उद्देश्य है लोगों को टॉयलेट की स्वच्छता और उससे स्वास्थ्य किस कदर प्रभावित हो सकता है इसके प्रति जागरूक करने के लिए ये दिन मनाते हैं। और इस बार की थीम है एक्सेलरेटिंग चेंज। वैसे आपको बता दूं अभी 19 नवंबर को दो दिन हमने और बनाए, वो यहीं पे बता रहा हूं मैं आपको। एक सड़क यातायात पीड़ितों के लिए विश्व स्मरण दिवस है और इसकी थीम है याद रखें समर्थन करें। और एक महिला उद्यमिता दिवस वुमेन्स एंटरप्रेन्योर डे, ये भी 19 नवंबर को ही मनाते हैं हम। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं, टॉयलेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से किन्हें जाना जाता है? ये प्रश्न मैंने आपको कई बार बताया है और अभी ये न्यूज में भी था इनका नाम, क्योंकि अभी इनका निधन हो गया। तो ये प्रश्न तो मैं आप ही से जानना चाहूंगा, टॉयलेट मैन ऑफ इंडिया किन्हें कहा जाता है?
फिर बताइए, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लॉन्च किए गए मंथली न्यूज़ लेटर को क्या नाम दिया गया? तो आंसर होगा सुप्रीम कोर्ट क्रॉनिकल। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपना मंथली न्यूज़ लेटर लॉन्च किया है। इसमें क्या होगा? इसमें सुप्रीम कोर्ट अपनी महीने भर की जो भी कार्रवाई होंगी, जो भी बड़ी बड़ी घोषणाएं वो करता है, जो भी फैसले लेता है, उन सब के बारे में इस मंथली न्यूज़ लेटर में छापा जाएगा, बताया जाएगा। और अभी इसे क्या नाम दिया गया? सुप्रीम कोर्ट क्रॉनिकल इसे नाम दिया गया और इसको लॉन्च किया अभी हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डी वाई चंद्रचूड़ ने। हर महीने आएगा ये। और आपको याद होगा अभी डी वाई चंद्रचूड़ जी ने ही मिट्टी कैफे भी लॉन्च किया था, जिसका संचालन दिव्यांगजन करेंगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य के सीब कथॉर्न फल को जीआई टैग मिला है? तो आंसर होगा लद्दाख। तो सीबकथॉर्न फल ये एक औषधीय फल है जिसे वंडर बेरी, लेह बेरी और लद्दाख गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है। इस फल में vitamin A, vitamin B two और विटामिन सी के साथ साथ ओमेगा ऑयल भी होता है। और ये लद्दाख का चौथा प्रोडक्ट है जिसे अभी जीआई टैग मिला है। इससे पहले लद्दाख की पश्मीना शॉल, खुबानी और लद्दाख की लकड़ी की नक्काशी को जीआई टैग मिला था। देखो, जीआई टैग मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। ये अधिनियम है 1999 का, लागू हुआ 2003 में और पहली बार ये मिला था सन 2004 में दार्जिलिंग टी को, जो कि है पश्चिम बंगाल की। तो ये आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में ओपन एआई के सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा मीरा मूर्ति को। ओपन एआई ये नाम तो आपने सुना होगा ना, ये अमेरिकी कंपनी है और अभी चर्चा में क्यों रही थी ये? क्योंकि इसने चैट जीपीटी को लॉन्च किया था। चैट जीपीटी का निर्माण इसी ने किया था, जो कि एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। और अभी इसके नए सीईओ बन गई हैं मीरा मूर्ति। और ये प्रश्न हमारे लिए इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भारतीय मूल की हैं। किसका स्थान लेंगी ये? सैम ऑल्टमैन का। अच्छा, यहाँ पे चैट जीपीटी में जीपीटी की फुल फॉर्म इस बार आप लोग मुझे बताएंगे, मैंने आपको कई बार बताई है क्योंकि पूछी जा सकती है। जैसे कि ओपन एआई की हम बात करते हैं पहले, तो 2015 में इसकी स्थापना होती है। हेडक्वार्टर इसका आपको सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में मिलेगा। बाकी आप जानते हो नील मोहन ये यूट्यूब के सीईओ बने, शांतनु गुप्ता अडोब के सीईओ हैं और सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट के हैं। सारे भारतीय मूल के हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे ऑप्शन में रख दिया इनको, तो ध्यान रखना ये। अच्छा, आज आपको लग रहा होगा थोड़ा फास्ट में चल रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी हॉस्पिटल निकलना है, वरना भी वो जी जी I tag वाला प्रश्न आया था। मैं मेरी इच्छा थी मैं आपको जितने भी जी I tags हैं अभी रिवाइज कराऊं, लेकिन अभी मेरी मजबूरी है, मैं चाह करके भी नहीं करा पा रहा हूँ। लेकिन जितना मुझसे हो पा रहा है मैं मैक्सिमम अपनी कोशिश कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट कीजिएगा प्लीज़। और भगवान से ज़रूर दुआ कीजिएगा। वाइफ को एडमिट किया जा रहा है, मैंने आपको पहले ही बताया था, तो भगवान रक्षा करे, सब कुशल मंगल, अपना आशीर्वाद बनाए रखे। दुआ कीजिएगा, ब्लेसिंग दीजिएगा। अभी चलिए अगला प्रश्न देखते हैं फटाफट, क्योंकि चुनाव वालों की रैलियां भी आ रही है और डीजे वगैरह आ रहे हैं, तो अभी मैं रिकॉर्ड भी नहीं कर पाऊंगा।
चलिए फिर बताइए क्या है प्रश्न, अभी हाल ही में किस राज्य ने शिक्षा में समानता के लिए हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने छात्रों के लिए समान अवसर सुनिश्चित करने के लिए अभी ये हर बच्चे के लिए हर अधिकार नाम से एक अभियान शुरू किया है। इस अभियान का विषय लैंगिक समानता यानी कि जेंडर इक्वलिटी और देखभाल और समर्थन पर केंद्रित है। फिर बताइए, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर ब्रज राज्य उत्सव मनाया? तो आंसर होगा मथुरा में। तो अभी मोदी जी ने मथुरा में ब्रज राज्य उत्सव में हिस्सा लिया। संत मीराबाई की जयंती को चिन्हित करते हुए ये ब्रज राज्य उत्सव मनाया जा रहा है और प्रधानमंत्री जी की मौजूदगी में मीरा जी के जीवन पर आधारित नृत्य नाटिका आयोजित यहाँ पे की गई। फिर बताओ, अभी हाल ही में एस वेंकटरमण का निधन हो गया, वे क्या थे? ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे, नाम था एस वेंकटरमण, जिनका अभी 18 नवंबर को निधन हो गया, बानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ इनका। आरबीआई के गवर्नर ये किस वर्ष थे? ये 1990 से लेकर उन्नीस सौ बानवे तक, 1992 तक आरबीआई के गवर्नर थे, 18वें नंबर के थे। आपको बताया अभी वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं, ये 25वें नंबर के हैं। चलो बताओ अभी इन्हें कौन सा अवार्ड मिला था? अवार्ड मिला था इनको अभी एक। वैसे हमारे पहले ब्रिटिश गवर्नर हैं ऑसबॉर्न स्मिथ, और पहले भारतीय गवर्नर कौन है? ये सी डी देशमुख हैं। और वैसे नंबर वाइज देखोगे तो ये तीसरे नंबर के हैं आरबीआई गवर्नर, लेकिन भारतीय गवर्नर के रूप में देखोगे तो ये पहले नंबर पे हैं। और अभी इनके नाम पे एक रेलवे स्टेशन का नाम भी रखा गया है, बताओ कौन सा है?